हेलो दोस्तों पायदान बनाने के लिए सबसे पहले साड़ी की धाई इंच चोड़ाई की पट्टिया काटेंगे इसके बाद साड़ी की इस पट्टी को तीन उंगलियों पर तीन से चार बार लपेटेंगे इस पट्टी की लंबाई आप 5-6 मीटर ले सकते हैं और इस पट्टी के दूसरे सिरे पर सैफ्टी पिन लगाएंगे उंगलियों से बनाई हुई इस रिंग पर लगभग 18 नोट्स लगाएंगे पहली लाइन इस तरह से बनकर तयार हो जाएगी वीडियो में दिखाए अनुसार पंदों के बीच में अंगुली को रखते हुए दो फंदे बनाएंगे अगला फंदा बनाने के लिए फिसे पहले वाला पैटर्न ही दोराएंगे अगला पैटर्न ही अगला पैटर्न ही दोराएंगे अब पहले वाले दो फंदों को एक नोट लगाकर शिक्योर करेंगे अगला पैटर्न ही दोराएंगे अब यहाँ पर सुई धागय की साहता से दूसरे कलर की पट्टी अटेज करेंगे अब इस लाइन में भी हम पहले वाले पैटर्न की तरह ही बनाएंगे अब पैटर्न की साहता ही जाएंगे अब चान की साहता ही जाएंगे अब एक पान की साहता ही डहान में प्लाएंगे इन दोनों फंदों को फिर से नोट लगाते हुए सिक्योर करेंगे अब यहां पर हम फंदे बढ़ाएंगे वीडियो में दिखाए अनुसार एक फंदे में हम दो फंदे बनाएंगे ने करेंगे करेंगे कर वी में दिखाएंगे कर दो लगाते हुए भी हैंढे ने क ale देको में हम इंदे में हुए सहुएते हैं। श Testament सबसे प्नटक को सबसे हाएं आगे भी कर वी में वी दो Cl trilा कर आख अंदे हैं। इन दोनों फंदों को फिर से नोट लगाते हुए सिक्योर करेंगे इस लाइन में भी हम पहले वाले पैटन की तरह एक एक बार बनाएंगे और इन को नोट लगाते हुए सिक्योर करेंगे इनी फंदों को बढ़ाते हुए आप जितना बड़ा पायदान बनाना चाओ और आगे आप और बढ़ा बनाना चाओ तो से आगे फंदे बढ़ाते हुए बढ़ा सकते हो अ झाल